दोस्तों नमस्कार, मैं आज सैनी सौ टन क्रेन का बारे में बताने वाला हूँ। कितना इसका बूम है, कितना इसका रोफ है, कितना एमएम का रोफ है, क्या इसका डीजल टैंक है, क्या इसका oil टैंक कितना लीटर का है, सभी चीज़ का बारे में मैं आज बताऊंगा। कितना इसका हुक है, कितना टन का हुक है, इसका मॉडल नंबर है। दोस्तों मैं आज इसके बारे में आप लोग को बिल्कुल बताऊंगा। आप लोग वीडियो ध्यान से देखिए और वीडियो को अगर स्किप करेंगे तो आप लोग जो चीज़ जानकारी चाहिए वो आप लोग को नहीं बराबर मिल पाएगा। देखिए इसके बारे में मैं आज आपको, ये 2023 मॉडल का सैनी क्रेन है, मैं आपको दिखाऊंगा। ये इसका पेटी काउंटर वेट है, देखिए साढ़े पाँच टन का है, लिख रहा है आपका वीडियो में बिल्कुल दिख भी रहा है। और मैं इसका सभी काउंटर वेट का बारे में भी बात करूंगा। ये इसका काउंटर वेट पे सभी पे नंबर भी लिखा हुआ है, देखिए नंबर बाय नंबर लिखा हुआ है। और इस काउंटर वेट पे लिखा हुआ है चार टन एक सौ के जी ऊपर वाला है, फिर नीचे वाला सेकंड है वो भी चार टन एक सौ के जी है, फिर बीच वाला चार टन का है, और जो नीचे का जो बेस प्लेट काउंटर वेट है ये साढ़े आठ टन का है। देखिए बराबर सब पे लिख भी रहा है और सभी काउंटर वेट पे नंबर बाय नंबर लिखा हुआ है। और जो इसका पेटी काउंटर वेट है उसके बारे में तो मैं पहले ही आप लोग को बताया, वो साढ़े पाँच टन का है, आगे का और पीछे का दोनों साढ़े पाँच पाँच टन का है। फिर मैं बात करूँगा इस क्रेन का रोप का बारे में बात करूँगा, तीनों ड्रम का रोप का बारे में बात करूँगा। ये इसका मॉडल नंबर है S C C C one triple zero A six, ये इसका मॉडल नंबर है, आप देख भी सकते हैं। ये मॉडल नंबर है S C C one triple zero A six, ये 2023 का मॉडल है। और ऐसा वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिलता ही रहेगा, आप लोग हमारे चैनल पे जुड़े रहिए। आपको बराबर ऐसे क्रेन का हर मशीन का वीडियो मैं देने का कोशिश करूँगा। और ऐसा मशीन अभी एक फ़िलहाल आरसीडी मशीन निकला है, उसका वीडियो मैं आप लोग को दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं हमारे चैनल पे। उसका डिमांड अभी बहुत अच्छा है ऑपरेटर का। ये फर्स्ट ड्रम है, ये फर्स्ट ड्रम है, फर्स्ट ड्रम है। इसका रोप का जो थिकनेस है 26 एम एम का है और 240 मीटर इसमें रोप आता है। 240 मीटर इसका रोप का लेंथ है और इसका 26 एम एम इसका थिकनेस है। 26 एम एम इसका मोटाई है और 240 मीटर इसका लेंथ है। मैं बात करूंगा सेकेंड ड्रम का। ये सेकेंड ड्रम है, सेकेंड ड्रम का भी जो इसका रोप का जो थिकनेस है वो 26 एम एम का ही है और इसका रोप का लेंथ है वो 180 मीटर है। सेकेंड ड्रम का जो रोप का लेंथ है वो 180 मीटर है और इसका जो रोप का थिकनेस है वो 26 एम एम का है। ये चीज़ आप लोग को दोनों रोप का थिकनेस सेम ही है। और मैं बात करूंगा थर्ड ड्रम का बारे में, जिसको हम लोग बूम रोप बोलते हैं, गैनरी रोप बोलते हैं। ये हमारा बीस एम एम का है। ये इसका थिकनेस बीस एम एम है, जो सेकेंड ड्रम है, थर्ड ड्रम है, और थर्ड ड्रम जो बूम रोप है, गैनरी रोप, ये बीस एम एम का है और 140 मीटर का है। लेंथ उसका 140 मीटर है। और मैं बात करूँगा इसका बूम का बारे में। दोस्तों, इसका बूम का बारे में मैं बात करता हूँ। इसका बूम, बेसिक बूम तेरह मीटर है, साढ़े छः मीटर का टॉप है, साढ़े छः मीटर का बॉटम है। टोटल तेरह मीटर हो गया इसका बेसिक बूम। और तीन मीटर का एक पीस है दोस्तों, छः मीटर का दो पीस है और नौ मीटर का चार पीस है। टोटल इसका चौंसठ मीटर इसका बूम होता है, sixty four metre full boom है और बेसिक बूम इसका तेरह मीटर है। मैं बात करूँगा फिर इसका फलाई जीप का। फलाई जीप इसका टोटल अठारह मीटर है। इसका दोनों फलाई जीप टॉप बूम और बॉटम बूम होता है नौ मीटर और दो दूसरा पीस है वो भी आपका साढ़े चार चार मीटर का है। टोटल फलाई जीप इसका चार पीस है, साढ़े चार मीटर, साढ़े चार मीटर, साढ़े चार मीटर का इसका फलाई जीप है चार पीस। बेसिक फलाई जीप इसका नौ मीटर है और टोटल फुल फलाई जीप इसका अठारह मीटर है। मैं फलाई जीप को पंद्रह का डिग्री में लगा सकता हूँ और इसका फलाई जीप जो है वो तीस का डिग्री में भी लगा सकता हूँ। इसका दो डिग्री बना के मैं फलाई जीप लगा सकता हूँ बूम पे। फिर मैं बात करूँगा इसका, वो तो पेटी काउंटरवेट का बारे में बताया, ये सामने लिख भी रहा है। और मैं फिर बात करूँगा इसका डीजल टैंक का बारे में भी बात करेंगे अपन, और इसका हुक का बारे में भी बात करते हैं, कितना टन का हुक है, कितना पीस इसका हुक है, ये चीज़ का भी मैं आप लोग को बिल्कुल बराबर जानकारी दूँगा और इसके बारे में बात करेंगे। देखिए इसका हुक है, टोटल इसका चार हुक है। एक हुक है सौ टन का, सौ टन का हुक है। एक ये जो लगा हुआ है ये पचास टन का है, अभी जो फ़िलहाल लगा हुआ है क्रेन में ये पचास टन का हुक है, और एक पच्चीस टन का हुक है और एक बॉल हुक है। देखिए ये बॉल हुक जो दिख रहा है ये साढ़े तेरह टन का है। इस ये बॉल हुक है, इसका साढ़े तेरह टन का कैपेसिटी है। ये जो लगा हुआ है ये पचास टन का है और एक पच्चीस टन का हुक है और एक सौ टन का है। टोटल इस क्रेन का चार हुक है। देखिए रनर भी लगा हुआ है, रनर लगा हुआ है, उसके ऊपर बॉल हुक लगा हुआ है। जो रनर है उसका साइज होता है दोस्तों एक मीटर दो सौ यानी कि सवा मीटर के आसपास होता है, एक मीटर दो सौ उसका लेंथ है रनर का। फिर मैं बात करूँगा इसका, देखिए ये कूलेंट है, ये इसमें गेज में कूलेंट दिखाता है, अगर गेज में दिखा रहा है तो कूलेंट बराबर है। हमको थोड़ा सा कम ही रखना है, पूरा फुल करके टैंक में कूलेंट इसमें नहीं रखना है। ये रेडी वाटर के ऊपर एक छोटा सा टैंक बना हुआ है, ये देखिए दिख भी रहा है जो मैं दिखा रहा हूँ गेज में, ऐसे बराबर दिखना चाहिए, थोड़ा सा कम रखना है क्योंकि ज़्यादा फुल भरेंगे तो फिर बाहर वो फेंकता है। ये इसका हाइड्रोलिक के गेज है, देखिए ये हाइड्रोलिक गेज है। इसका जो हाइड्रोलिक टैंक है 460 लीटर का इसका टैंक है हाइड्रोलिक का।
ये हाइड्रोलिक टैंक है 460 लीटर का इसका हाइड्रोलिक टैंक दिया हुआ है। देखिए गेज में बिल्कुल हाई का ऊपर दिखा रहा है, ये हाई लिखा हुआ है, उसके ऊपर ही है, बराबर है, ऐसा रहना चाहिए। और मैं फिर बात करूँगा इसका डीजल टैंक का। ये डीजल टैंक है दोस्तों, ये डीजल टैंक इसका 400 लीटर का है। ये जो डीजल टैंक देख रहे हैं ये 400 लीटर का ये टैंक है, इसका डीजल टैंक, डीजल टैंक 400 लीटर का है। और मैं फिर बात करूँगा इसका चैन का बारे में, कितना इसका चैन का वेट है उसके बारे में भी आप लोग को बताऊंगा। चैन का और कारबॉडी का क्या वेट है उसके बारे में मैं बात करूंगा। ये इसका डीजल टैंक हो गया, डीजल टैंक दूसरा साइड है और हाइड्रोलिक टैंक दूसरा साइड है। केबिन का साइड में हाइड्रोलिक टैंक है इसका और दूसरे साइड में डीजल टैंक का है। ये इसका चेन हो गया, चेन का वेट है इसका नौ टन दो सौ के जी एक चेन का वेट है, नौ टन दो सौ के जी इसका चेन का वेट है। और केबिन का वेट इसका इकतीस टन दो सौ के जी है। जो ये केबिन का वेट है वो इकतीस टन दो सौ के जी है और चेन का वेट नौ टन दो सौ के जी है। ये सभी जैक पे नंबर लिखा हुआ है और कौन सा जैक का नंबर है इसका रिमोट जब हम असेंबली में यूज़ करते हैं वो रिमोट में भी नंबर लिखा हुआ है। जैसे देखिए एक दो तीन सब जैक पे नंबर लिखा हुआ है, एक दो तीन चार ऐसे जैक उस पर भी नंबर लिखा हुआ है रिमोट पे। मैं वो असेंबली का रिमोट का भी वीडियो बनाऊंगा और आप लोग को दूंगा। और हमारा अगर वीडियो अच्छा लगे आप लोग को दोस्तों तो लाइक कीजिए। आप लोग लाइक करेंगे तो हमको वीडियो बनाने में अच्छा लगता है कि हमारा वीडियो आप लोग लाइक करते हैं। और हमारा चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। नमस्कार।